हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका फिर से my YouTube channel NursingWithMukesh। तो फ्रेंड्स, अपन ने पिछली क्लास में देखा, उसमें पढ़ा था कनेक्टिव tissue. कनेक्टिव tissue को कंप्लीट किया था, उसमें ब्लड, कार्टिलेज tissue और उससे उससे पहली वाली क्लास में भी अपन ने कनेक्टिव tissue पढ़ा था। तो कनेक्टिव tissue की दो तीन क्लासें हो चुकी है और आज हम पढ़ेंगे मसल्स tissue. तो फ्रेंड्स, मैंने आपको मसल्स tissue के बारे में पहले ही बताया हुआ है कि मसल्स tissue क्या होता है। सुपरफिशियली जब मैंने फर्स्ट क्लास में चार्ट बना के आपको समझाया था कि मसल्स tissue हमारी बॉडी में तीन टाइप के मसल्स tissue होते हैं, तो उसके बारे में मैंने आपको बताया था। फ्रेंड्स, क्लास स्टार्ट करने से पहले आपसे रिक्वेस्ट है कि जितना हो सके आ, चैनल को सब्सक्राइब करो, अपने इस क्लास को फ्रेंड्स को भेजो तो उनको भी इस क्लास का फायदा मिले। तो फ्रेंड्स, करते हैं आज स्टार्ट मसल्स tissue. तो आज की हमारी हेडिंग हो जाएगी मसल्स tissue. कौन सा फ्रेंड? MUSCLE TISSUE या मस्कुलर tissue भी बोल सकते हो आप। फ्रेंड्स, जब भी आ, मसल्स का नाम आता है तो हमारे दिमाग में एक चीज आती है कि हाँ यार, ये मसल्स बाइसेप और ट्राइसेप्स। नहीं, इसके अलावा भी हमारी बॉडी में इतनी सारी मसल्स हैं जो क्या काम करती है, कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्स कर, रिलैक्सेशन करती है। कॉन्ट्रैक्ट होती है और हमारी बॉडी को या हमारे बॉडी पार्ट्स को मूवमेंट कराने में हेल्पफुल होती है। इसमें कॉन्ट्रैक्शन होता है, इसमें मसल्स tissue में कॉन्ट्रैक्शन होता है, तो कॉन्ट्रैक्शन के लिए उसको क्या चाहिए, एक प्रॉपर ब्लड सप्लाई चाहिए। प्रॉपर ब्लड सप्लाई की वजह से क्या करता है वो, वो जो ब्लड अपने साथ ऑक्सीजन, न्यूट्रिएंट्स और कैल्शियम, यहाँ पे फ्रेंड्स कैल्शियम एक ऐसा मिनरल है जो कॉन्ट्रैक्शन में अहम भूमिका निभाता है मसल्स में। तो न्यूट्रिएंट्स, कैल्शियम और प्रॉपर ऑक्सीजन प्रोवाइड करवाता है ब्लड, जिसकी वजह से उसमें प्रॉपर ब्लड सप्लाई रहती है। तो फ्रेंड्स, यहां तक ये ध्यान रखना कि मसल्स tissue में कॉन्ट्रैक्शन होता है और उसमें रिच ब्लड सप्लाई होती है, जिससे वो क्या करता है, प्रॉपर ऑक्सीजन, कैल्शियम और प्रॉपर न्यूट्रिएंट्स उसको मसल्स तक पहुंचाता है या मसल्स को प्रोवाइड करवाता है। तो फ्रेंड्स, हम बात करें कि मसल्स tissue तीन प्रकार के होते हैं, हमने पिछली क्लास में भी देखा था। तो मसल्स tissue के बारे में बात करें तो मसल्स tissue तीन प्रकार के होते हैं। इसी चार्ट में आज हम पूरी क्लास ले लेंगे, मसल्स tissue इसी चार्ट में पढ़ेंगे। तो फ्रेंड्स, पहला जो हमारा tissue है वो है स्केलेटल मसल्स, या मसल्स tissue का जो टाइप है वो है स्केलेटल मसल्स। कौन सी मसल? Skeletal muscle.
फर्स्ट हमारा है स्केलेटल मसल्स, दूसरा है कार्डियक मसल और तीसरा है हमारा स्मूथ मसल। कौन सा फ्रेंड? फर्स्ट हमारा है स्केलेटल मसल, दूसरा है हमारा कार्डियक मसल और तीसरी है हमारी स्मूथ मसल। यहां तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए फ्रेंड। तीन टाइप के होते हैं muscles tissue, smooth muscle, cardiac muscle और स्केलेटल मसल। तो फ्रेंड्स हम बात करें फर्स्टली स्केलेटल मसल की। तो फ्रेंड्स स्केलेटल मसल मतलब स्केलेटल, यहां पे नाम से ही पता चल रहा है कि इसका नाम स्केलेटल क्यों है। स्केलेटल मतलब बोन, हमारा जो कंकाल है, स्केलेटल है पूरा, उसको क्या करती है ये सपोर्ट देती है या उसको मूव कराती है। क्या करती है ये मसल्स? हमारे स्केलेटल, स्केलेटल जो सिस्टम है पूरा, हमारी जो बोन्स है उनको एक सपोर्ट प्रोवाइड करवाती है, उनको एक मूवमेंट प्रोवाइड करवाती है। कौन? स्केलेटल मसल। और फ्रेंड्स स्केलेटल मसल है हमारी बॉडी में लगभग स्केलेटल मसल 640 के आसपास पाई जाती है। 640 एक वैसे सिक्स थर्टी नाइन है, सिक्स थर्टी नाइन है, सिक्स थर्टी नाइन से कम नहीं पाई जाती बल्कि ज्यादा ही पाई जाती होगी। स्केलेटल मसल 640 के आसपास पाई जाती है। स्केलेटल मसल की बात करें फ्रेंड्स, ये स्ट्रिएटेड, यहां पे दो तीन शब्द आएंगे वो ध्यान रखना, तीनों के बारे में मैं बात करूंगा। स्ट्रिएटेड, स्ट्रिएटेड और वॉल्यूएंट्री, यहां ध्यान रखना। स्ट्रिएटेड, ये जो मसल्स होती है स्ट्रिएटेड और वॉल्यूंट्री होती है। स्ट्रिएटेड का मतलब होता है स्ट्रिप्स होती है, इस मसल्स में पट्टी टाइप स्ट्रिप, स्ट्रिप पाई जाती है। किस मसल्स में? स्केलेटल मसल में। इस मसल में स्ट्रिएटेड मसल्स होती है और वॉल्यूंट्री होती है। वॉल्यूंट्री मतलब होती है कि इसका जो कंट्रोल है हमारे कॉन्शियस में रहता है, हम कौन, हम इसको कंडक्ट करते हैं। जैसे ये मसल से मान लो कोई भी मसल्स को हमें स्ट्रेच करना है, ये मसल स्ट्रेच करनी, बाइसेप ट्राइसेप अपन स्ट्रेच कर सकते हैं। कोई भी मसल्स है हमारी बॉडी की, जैसे स्केलेटल मसल, उसको हम अपनी मर्जी से, हम ब्रेन को एक एक इंपल्स जाती है ब्रेन ब्रेन के पास इंपल्स जाती कि हाँ भाई ये मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होनी चाहिए हो, होना चाहती है या रिलैक्स होना चाहती है तो वो क्या है नर्व इंपल्स उस मसल तक जाती है फिर वो मसल्स स्ट्रेच होती है। तो ये हमारे अंडर में है, हम इसको ऑटोमेटिकली स्ट्रेच कर सकते हैं और इसको कॉन्ट्रैक्ट या इसको कॉन्ट्रैक्ट कर सकते हैं और या रिलैक्स कर सकते हैं किस मसल्स को, स्केलेटल मसल को। तो ये स्ट्रेटेड होती है और वॉलंटरी होती है। यहां पर कार्डियक मसल की बात करें तो स्ट्रेटेड तो ये भी होती है, मतलब पट्टियां तो इसमें भी पाई जाती है, स्ट्रिप तो इसमें भी पाई जाती है, स्ट्रेटेड तो ये भी होती है। कौन सी? कार्डियक मसल स्ट्रेटेड होती है बट वॉल्यूंटरी नहीं होती। कभी आपने देखा, आपने सोचा कि मेरी कार्डियक मसल जो हार्ट में पाई जाती है, कार्डियक मसल की बात करनी हो, हार्ट में पाई जाती है, उसको कभी बोला होगा आपने कि जा मसल्स कार्डियक मसल कॉन्ट्रैक्ट हो जाए या रिलैक्स हो जाए, ऐसा नहीं। ये एक ऑटोनॉमस है, अपने आप होती है ये, इसमें हमारा कोई कंट्रोल नहीं होता। तो ये हो गई इनवॉल्यूंटरी। क्या हो गई? इनवॉल्यूंटरी। ये हमारे अनियंत्रित रूप, हम हमारे अनियंत्रित है हमसे, हम इसको कॉन्ट्रैक्ट या स्ट्रेच नहीं कर सकते कार्डियक मसल्स को, और स्ट्रेटेड होती है। ये ध्यान रखना, कई बार पूछ सकते हैं एग्जाम में फ्रेंड्स। स्मूथ मसल की बात करें फ्रेंड्स, स्मूथ मसल क्या है? नॉन स्ट्रेटेड होती है, इसमें स्ट्रिप नहीं पाई जाती, ऐसे पट्टियां मसल्स में स्ट्रिप नहीं पाई जाती, नॉन स्ट्रेटेड। क्या होती है? नॉन स्ट्रेटेड। और वॉल्यूंटरी होती है क्या स्मूथ मसल? नहीं, वो होती है इनवॉल्यूंटरी। क्या होती है? इनवॉल्यूंटरी। स्मूथ मसल भी इनवॉल्यूंटरी होती है, हमारे कंट्रोल में नहीं रहती स्मूथ मसल। स्मूथ मसल में अपन बात करेंगे, ये जीआई ट्रैक में अपन थोड़ी कहते हैं कि इस, आ, इस, आ, स्टोमक की मसल जाओ, मैं चाहता हूं कि स्ट्रेच हो जाए, नहीं होती, तो वो हमारे कंट्रोल में नहीं रहती, इनवॉल्यूंटरी होती है। कौन सी? Smooth muscle. तो फ्रेंड्स ये पॉइंट ध्यान रखना, स्केलेटल मसल स्ट्रेटेड होती है और वॉल्यूंटरी होती है। स्ट्रेटेड मतलब पट्टिकाएं पाई जाती है, वॉल्यूंटरी मतलब हमारे कंट्रोल में रहती है कि हम जब चाहे इसको स्ट्रेच या रिलैक्स कर सकते हैं मसल्स को, ठीक है। कार्डियक मसल स्ट्रेटेड होती है बट इनवॉल्यूंटरी होती है। क्या होती है? इनवॉल्यूंटरी, हमारे हाथ में नहीं इसका कॉन्ट्रेक्शन और रिलैक्सेशन। दूसरी बात करें, स्मूथ मसल नॉन स्ट्रेटेड होती है, इसमें कोई पट्टिकाएं नहीं पाई जाती, एकदम कंटिन्यूअस होती है, बीच में पट्टिकाएं होती है डार्क, अभी मैं डायग्राम में समझाऊंगा आपको फ्रेंड्स। और ये होती है इनवॉल्यूंटरी।
अब नेक्स्ट बात करें अपन, स्केलेटल मसल की बात कर रहे हैं, तो इसमें अब नेक्स्ट पॉइंट बात करेंगे। ये जो स्केलेटल मसल है फ्रेंड्स, इसमें मल्टी न्यूक्लिएटेड, इसकी जो सेल होती है मल्टी न्यूक्लिएटेड होती है। क्या होती है? मल्टी न्यूक्लिएटेड। इसकी जो सेल होती है उसमें बहुत सारे क्या पाए जाते हैं? केंद्रक, केंद्रक, केंद्रक पाए जाते हैं, न्यूक्लियस पाए जाते हैं इसकी सेल में। किसमें, किसमें पाए जाते हैं? स्केलेटल मसल्स में। इसमें मल्टी न्यूक्लिएटेड, ये मल्टी न्यूक्लिएटेड होती है, इसमें बहुत सारे न्यूक्लियस या केंद्रक पाए जाते हैं। अब बात करें इस मसल में जो फाइबर होते हैं फ्रेंड्स, इस मसल में जो फाइबर होते हैं उनको बोलते हैं मायोफाइब्रिल। क्या बोलते हैं? मायोफाइब्रिल। इसमें जो मसल्स में फाइब, फाइबर होते हैं मायो, मायोफाइब्रिल। फ्रेंड्स, इसमें जो, इस मसल्स में जो फाइबर होते हैं स्केलेटल मसल में, उनको बोलते हैं मायोफाइब्रिल। अब ये मायोफाइब्रिल दो प्रकार के प्रोटीन फाइबर होते हैं, उनसे मिलके बना होता है। दो प्रकार के प्रोटीन फाइबर होते हैं, उनसे मिलके बना होता है। एक होता है एक्टिन, एक होता है मायोसिन। कौन कौन से होते हैं फ्रेंड? एक होता है एक्टिन, एक होता है मायोसिन। ये क्या करते हैं, एक्टिन की बात करें तो ये पतला होता है, एकदम थिन होता है, और ये थिक होता है। ये एक तरह से फाइबर या फिलामेंट है जो स्केलेटल मसल्स जिन फाइबर से मिलके बनी होती है उनको मायोफाइब्रिल बोलते हैं। ये दो टाइप के होते हैं, एक्टिन और मायोसिन। ये दोनों फाइबर प्रोटीन फाइबर हैं, प्रोटीन, प्रोटीन के बने होते हैं ये फाइबर, एक्टिन और मायोसिन। और <clears throat> ये जो एक्टिन है वो पतला होता है और मायोसिन है वो मोटा होता है। अब क्या होता है फ्रेंड, जब मसल्स कॉन्ट्रैक्शन और रिलैक्सेशन होता है मसल्स का, तो ये जो क्या है एक्टिन और मायोसिन, एक्टिन और मायोसिन एक ऐसे बताऊं मैं आपको, जैसे ये मसल है तो यहाँ पे एक्टिन, यहाँ पे मायोसिन, यहाँ एक्टिन या मायोसिन, यहाँ एक्टिन या मायोसिन, यहाँ एक्टिन या मायोसिन, फिर एक्टिन फिर मायोसिन, फिर एक्टिन मायोसिन, ऐसे जमे हुए होते हैं। ऐसे ये फाइबर एक के बाद एक रिपीटेड होते हैं, जैसे एक के बाद एक्टिन आ गया, फिर मायोसिन, फिर एक्टिन, फिर मायोसिन। फिर जो इस, इस स्ट्रक्चर को क्या बोलते हैं, सेक्रोमियर।
सेक्रोमियर, ये ध्यान रखना फ्रेंड्स, इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं सेक्रोमियर। क्या बोलते हैं? सेक्रोमियर। यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी फ्रेंड। जो मायोफाइब्रिल है वो दो प्रकार के होते हैं, एक्टिन और मायोसिन। एक्टिन मायोसिन मसल्स में इस तरह अरेंज होते हैं कि एक के बाद एक रिपीट होते रहते हैं, जैसे जिसकी वजह से कॉन्ट्रैक्शन फिर रिलैक्सेशन, फिर मसल्स में कॉन्ट्रैक्ट, हमेशा कॉन्ट्रैक्ट रहेगी तो मसल प्रॉपर वर्क नहीं कर पाएगी, मसल्स कॉन्ट्रैक्ट होती फिर वो थक जाती है, थकने के बाद रिलैक्स होती है, फिर कॉन्ट्रैक्ट होती है, फिर रिलैक्स होती है, फिर कॉन्ट्रैक्ट होती है। तो ये काम कौन करता है? ये जो मायोफाइब्रिल है, एक्टिन और मायोसिन, जिस प्रकार और अरेंज इस प्रकार रहते हैं कि पहले कॉन्ट्रैक्ट होगी, फिर रिलैक्स, फिर कॉन्ट्रैक्ट, फिर रिलैक्स, फिर कॉन्ट्रैक्ट, फिर रिलैक्स। तो इस स्ट्रक्चर को बोलते हैं, इसको बोलते हैं अपन सेक्रोमियर। क्या बोलते हैं फ्रेंड? सेक्रोमियर। तो यहां तक कोई दिक्कत नहीं होनी चाहिए दोस्तों। अब नेक्स्ट बात करें कि स्केलेटल मसल हमने पढ़ी स्ट्रेटेड होती है और वॉल्यूंट्री होती है। क्या होती है? वॉल्यूंट्री, मतलब अपने अंडर होती है। तो अपन क्या करते हैं, जब भी मान लो अपन ने सोचा कि हाँ मुझे ये मसल्स रिलैक्स या स्ट्रेच करनी है, तो ये इंपल्स ब्रेन पे जाएगी या स्पाइनल कॉर्ड पे जाती है, और फिर वहां से वहां से वो एक इंपल्स भेजता है कहां, न्यूरो न्यूरो मस्कुलर जंक्शन होता है। मसल्स में एक ऐसा जुड़ा होता है जंक्शन जिसमें नर्व की इंपल्स आती है, वो वो नर्व की इंपल्स उस मसल्स में जाती है और उसको एक मैसेज देती है कि हाँ भाई आपको स्ट्रेच होना है या आपको रिलैक्स होना है। तो इस प्रकार इसमें इंपल्स जाती है मसल्स में और वो स्ट्रेच या रिलैक्स होती है। तो फ्रेंड्स यहां तक कोई दिक्कत नहीं होगी आपको स्केलेटल मसल में। एक बार स्केलेटल मसल्स का डायग्राम मैं बता दूं और स्ट्रक्चर के बारे में थोड़ा सा बता दूं। डायग्राम देखो फ्रेंड्स, आप ये डायग्राम देखो, ये जो दिख रही है आपको, ये दिख रही है आपको जो मसल्स, ये स्केलेटल मसल्स tissue है। इसमें जो आपको एक मसल्स है पूरी, उसके ऊपर एक सीट है, पूरा कवर है, वो कनेक्टिव tissue का बना होता है, उसको बोलते हैं एपीमाइसियम। क्या बोलते हैं? एपीमाइसियम। और इस सेल के अंदर देखो एक छोटे छोटे बहुत सारे बंडल्स टाइप के स्ट्रक्चर हैं। इस tissue के अंदर या इस मसल्स के अंदर बंडल टाइप स्ट्रक्चर है, इसको बोलते हैं फेसिकल। अब अपन बात करते हैं एक प्रॉपर फेसिकल की। फेसिकल को देखो आप, फेसिकल को फ्रेंड, जब फेसिकल के ऊपर भी एक कनेक्टिव tissue की अपनी लेयर बनी हुई, उसको बोलते हैं पेरीमाइसियम। क्या बोलते हैं फ्रेंड? पेरीमाइसियम। फेसिकल के ऊपर भी एक कनेक्टिव tissue की लेयर है, उसको बोलते हैं पेरीमाइसियम। फिर हम बात करें फेसिकल के अंदर जो बंडल हैं और इनके अंदर जाए, फिर इनके अंदर जो फाइबर है फेसिकल के अंदर भी, उन फाइबर के ऊपर भी क्या पाई जाएगी, एक लेयर पाई जाती है कनेक्टिव tissue की, उसको बोलते हैं एंडोमाइसियम। क्या बोलते हैं फ्रेंड? एंडोमाइसियम। अब आप देखो ये जो मसल्स है फ्रेंड, कनेक्टिव tissue की इसके ऊपर लेयर है, ये लास्ट तक जाती है। कहां तक जाती है? बोन तक जाती है। और मसल्स को बोन से कौन जोड़ता है? टेंडन। तो ये आगे जाके देखो, यहां पे देखो आप, मसल बोन के पास में एक स्ट्रक्चर है व्हाइट कलर की, टेंडन है जो कार्टिलेज होता है। फिर ये टेंडन क्या करता है, इस मसल्स को बोन से जोड़ता है। ये जो टेंडन है ये क्या करता है, मसल्स को बोन से जोड़ता है। तो फ्रेंड्स ये थी स्केलेटल मसल, इसकी स्ट्रक्चर देखिए आपने। अब इसके थोड़े से कुछ फंक्शन है, क्या है, दो तीन फंक्शन याद रखना आप। स्केलेटल मसल क्या करती है, स्केलेटल मसल के फंक्शन की बात करें अपन तो स्केलेटल मसल क्या करती है, हमारी बॉडी को क्या प्रोवाइड करवाती है, बॉडी को शेप देती है। ये क्या देती है, बॉडी को शेप देती है, हमारी बॉडी को शेप देती है। नहीं तो फिर हमारी बॉडी में क्या दिखेगा, एक, एक ढांचा दिखेगा कंकाल का। इसलिए ये हमारी बॉडी को क्या करती है, शेप प्रोवाइड करवाती है, हमारी बॉडी को कवर करती है या स्केलेटल को कवर करती है, हमारे स्केलेटल को कवर करती है। स्केलेटल जो सिस्टम है पूरा, हड-, हड्डियों का जो ढांचा है उसको कवर करती है और हमारी पोस्चर को मेंटेन करती है या हमारी पोस्चर को बनाए रखती है। हमारी जो पोस्चर है उसको क्या करती है, मेंटेन करती है। हमारे दैनिक जीवन में जितनी भी, आ, बैठना, उठना, चलना, फिरना, हाँ, खड़े होना, सोना, ख-, फिर उठना, दौड़ना, एक्सरसाइज करना, ये सब किसका खेल है, स्केलेटल मसल्स का। अगर स्केलेटल मसल नहीं होती तो ये हमारी दैनिक क्रियाएं करना असंभव था। तो ये बहुत सारे इसके फंक्शन है फ्रेंड्स। इसके बाद हम बात करते हैं friends cardiac muscle. Cardiac muscle की बात करें तो फ्रेंड्स कार्डियक मसल केवल, कार्डियक से पता चल रहा है आपको, कार्डियक मसल केवल और केवल कहां पाई जाती है, हार्ट में पाई जाती है, हमारे दिल में पाई जाती है ये मसल्स, सिर्फ और सिर्फ दिल में पाई जाती है ये मसल, केवल और केवल हमारे हार्ट में पाई जाती है ये मसल्स। और मैंने फ्रेंड्स पहले बताया आपको, स्ट्रेटेड होती है और इनवॉल्यूंटरी होती है। स्ट्रेटेड मतलब पट्टिकाएं होती है इसमें, ठीक है। और क्या होती है? इनवॉल्यूंटरी होती है, हमारे कंट्रोल में नहीं होती। ये मसल्स अपने आप कॉन्ट्रैक्शन रिलैक्सेशन होता है। जब हम हार्ट पढ़ेंगे तो वहां पे पूरी डिटेल में बात करेंगे फ्रेंड। इसमें क्या होता है, राइट एट्रियम में एक ऐसे नोड होता है, साइनो एट्रियल नोड, उसमें से क्या है, इंपल्स आती है, वो एक पेस मेकर की तरह कार्य करता है। वहां से इंपल्स आती है और वो इंपल्स क्या करती है, कार्डियक मसल्स को कॉन्ट्रैक्ट और रिलैक्सेशन प्रोवाइड करवाती है। उसकी वजह से हमारा हार्ट क्या करता है, ब्लड को पंप करता है हमारी बॉडी में। तो ये उसका काम है, मतलब एक ऑटोनॉमस सिस्टम है, ये अपने आप होने वाला सिस्टम है, इसमें हमारा कोई कंट्रोल नहीं है। तो ये हो गया इनवॉल्यूंटरी। अब जो बात करें फ्रेंड्स, जो हार्ट मसल्स बनी होती है उस सेल को क्या बोलते हैं, कार्डियोमायोसाइट। कार्डियोमायोसाइट। फ्रेंड्स ये ध्यान रखना, हमारा जो कार्डियक मसल्स हैं, हमारी जो कार्डियक मसल्स है जिन फाइबर से या जिन सेल से बनी होती है उसको क्या बोलते हैं, कार्डियोमायोसाइट। क्या बोलते हैं, कार्डियोमायोसाइट, जिसमें एक केंद्रक होता है, एक न्यूक्लियस होता है, one nucleus, nucleus and more branches. अब इस स्ट्रक्चर में बताऊंगा मैं आपको। ये जो कार्डियोमायोसाइट होती है फ्रेंड्स, जो कार्डियक मसल्स tissue की सेल है, उसमें वन न्यूक्लियस, एक केंद्रक पाया जाता है और बहुत सारी ब्रांचेज पाई जाती है। मैंने आपको बताया कि ये जो हमारा कार्डियक मसल है ये हमारे कंट्रोल में नहीं है, ये ऑटोनोमस साइनो एट्रियल नोड पे एक वहां से इंपल्स आती है, वो एक पेस मेकर की तरह कार्य करता है, तो वहां से होती है। जब कार्डियक सिस्टम पढ़ेंगे तब उसमें पूरी बात करेंगे। उसके बाद फ्रेंड अपन बात करें कार्डियक मसल्स की, तो वैसे कार्डियक मसल्स में का हार्ट की बात करें, हार्ट में तीन प्रकार की मसल्स होती है, तीन प्रकार की मसल्स होती है। एक होती है पेरिकार्डियम, मायोकार्डियम, एक होती है एंडोकार्डियम। ये भी जब जब अपन हार्ट की बात करेंगे तब पढ़ेंगे। ये हार्ट में तीन टाइप की मसल्स पाई जाती है। पेरिकार्डियम जो हार्ट को चारों तरफ से कवर करती है, सबसे भारी लेयर होती है ये। उसके बाद मध्यम लेयर आती है मीडियम, मायोकार्डियम, इसका महत्वपूर्ण रोल होता है मायोकार्डियम का, यही होती है मायोकार्डियम। अधिक मात्रा में मायो जो इन आ, मायोकार्डियल इंफ्राक्ट बोलते हैं ना, एमआई आता है जब अटैक आता है, तो इसी मसल्स में कॉन्ट्रैक्शन की वजह से मसल में क्या हो जाता है, इंफ्राक्ट होता है। और उसके बाद नेक्स्ट बात करें एंडोकार्डियम, ये सबसे अंदर की लेयर होती है, अंदर की एंडोकार्डियम सबसे भीतरी लेयर होती है एंडोकार्डियम। तो फ्रेंड्स ये थी कार्डियक मसल्स, थोड़ा सा ये ध्यान रखना। अब इसमें कार्डियक मसल्स की अपन बात करें, थोड़ी स्ट्रक्चर, स्ट्रक्चर की बात कर लेते हैं कार्डियक मसल्स की। देखो फ्रेंड्स ये है कार्डियक मसल। कार्डियक मसल्स में देखो आप, ये आपको दिख रही होंगे न्यूक्लियस, एक एक न्यूक्लियस होता है, एक एक न्यूक्लियस होता है, और इनके बीच में ये देखो आ, धारीदार धारियाँ होती है, इनको बोलते हैं इंटरकैलेटेड डिस्क, इनको बोलते हैं इंटरकैलेटेड डिस्क। इन, इनकी वजह से इसको क्या बोलते हैं, ये जो पट्टियाँ टाइप बनी हुई है इसी वजह से इसको बोलते हैं स्ट्रेटेड, स्ट्रेटेड बोलते हैं इसको, स्ट्रिप है, इसमें स्ट्रिप बनी होती है। और ये जो सेल है कार्डियोमायोसाइट, इसकी ब्रांचेज हैं जो एक दूसरे से जुड़ी हुई रहती है। तो फ्रेंड्स ये था आ, कार्डियक मसल्स, और इसका का, क्या काम है, ये हमारे हार्ट में होती है और इसका काम है ब्लड को बाहर निकालना। हार्ट इसको इनका कॉन्ट्रैक्शन करती है, हार्ट को कॉन्ट्रैक्ट करती है, जिससे ब्लड पूरी बॉडी में सप्लाई होता है, पूरी बॉडी में जाता है। इसके बाद फ्रेंड बात करें अपन स्मूथ मसल्स की। यहाँ पे ध्यान रखना स्केलेटल, ये बोन्स, ये जो मसल्स है बोन में होती है, ये होती है हार्ट में, ये मेनली होती है जीआई ट्रैक में। कहां होती है? GI tract. Smooth muscle की बात करें फ्रेंड अपन, स्मूथ मसल मैंने बताया नॉन स्ट्रेटेड होती है और इनवॉल्यूंटरी होती है। नॉन स्ट्रेटेड मतलब इसमें कोई स्ट्रिप नहीं पाई जाती, ये एकदम प्लेन होती है। और इसमें क्या होता है, इनवॉल्यूंटरी होती है। इसमें इन मसल्स में क्या होता है, इनवॉल्यूंटरी होती है। इन मसल्स में किसी का कंट्रोल नहीं होता। इन मसल्स में क्या होता है फ्रेंड्स, ये अपने आप कॉन्ट्रैक्ट होती है और अपने आप क्या होती है, रिलैक्स होती है। अपने आप कॉन्ट्रैक्ट होती है और अपने आप ही रिलैक्स होती है। इसमें बात करें तो माइटोकॉन्ड्रिया, माइटोकॉन्ड्रिया अधिक होते हैं, इस वजह से इसमें माइटोकॉन्ड्रिया अधिक होते हैं, इस वजह से रिच अमाउंट में होते हैं, इस वजह से ये जो मसल्स हैं, इस मसल की अपेक्षा, स्केलेटल मसल्स की अपेक्षा देरी से थकती है, कम थकती है। ये जो मसल्स हैं ये जल्दी थक जाती है स्केलेटल मसल।
ये मसल्स की बात करें, स्मूथ मसल स्केलेटल मसल की अपेक्षा बाद में थकती है, वो जल्दी थक जाती है, ये लेट थकती है, क्योंकि अगर ये थक गई तो सारा जीआई सिस्टम का मामला गड़बड़ हो सकता है। ये थक जाए तो कोई दिक्कत नहीं, थोड़ी देर रेस्ट कर सकते हैं, अपन बैठ सकते हैं, बट पेट स्टोमक ने रेस्ट कर दिया तो फिर कैसे काम चलेगा। तो फ्रेंड्स, स्मूथ मसल इस मसल्स के अपेक्षा धीरे थकती है, मतलब बाद में थकती है, पहले वो थक जाती है। और इसमें इस वजह इस क्यों थकती है, क्योंकि इसमें माइटोकॉन्ड्रिया अधिक होते हैं जो इसको एनर्जी प्रोवाइड करवाते रहते हैं। अब बात करें कि स्मूथ मसल पाई कहां जाती है। सबसे पहले बात करें स्मूथ मसल पाई जाती है वेसल्स में, ब्लड वेसल्स में। स्मूथ मसल पाई जाती है ब्लड वेसल्स में। कहां पाई जाती है? ब्लड वेसल्स में, जो क्या करती है, ब्लड प्रेशर को मेंटेन रखती है। जैसे डायलेट करना है, मान लो ब्लड प्रेशर ज्यादा हो रहा है, बीपी बढ़ रही है, तो क्या होगा, बीपी कब बढ़ती है, जब प्रेशर किसमें ज्यादा पड़ता है, ब्लड वेसल्स में। ब्लड ब्लड के अंदर, सॉरी वेसल्स के अंदर से ब्लड जा रहा है, वो क्या है, वेसल सिकड़ी हुई है और ब्लड जा रहा है और ब्लड का प्रेशर इतना पड़ रहा है कि बीपी बढ़ गया। ब्लड प्रेशर की वजह से हमारा बीपी बढ़ता है। तो ये क्या करेगी, मसल रिलैक्स हो जाएगी, रिलैक्स होते ही वहां पे प्रेशर कम हो जाएगा, इस वजह से बीपी डाउन हो जाएगी। तो बीपी को मेंटेन करती है कौन, स्मूथ मसल्स। किसमें पाई जाती है ये, ब्लड वेसल्स में। उसके बाद बात करें एयरवे, हमारा एयरवे है जहां से हम सांस लेते हैं, उसमें भी स्मूथ मसल्स पाई जाती है, जिस वजह से वहां कॉन्ट्रेक्शन रिलैक्सेशन रिलैक्सेशन होता है, जिससे सांस को अंदर लेना बाहर निकालना उसमें महत्वपूर्ण भूमिका निभाती है। नेक्स्ट कहां पे पाई जाती है ये, हमारे जीआई ट्रैक। कहां पाई जाती है, जीआई, इधर लिख दूं मैं, यहां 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 लिख देता हूं यहां फ्रेंड्स। उसके बाद पाई जाती है हमारे जीआई ट्रैक में, पूरा हमारा मुंह से लेकर जितना भी लास्ट तक जीआई ट्रैक है, या पूरी एलिमेंट्री कैनाल बोल सकते हो आप, इस पूरी एलिमेंट्री कैनाल में स्मूथ मसल्स पाई जाती है, जो क्या करती है, हमारे फूड को आगे धकेलती है। मस फूड खाया धीरे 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 नीचे, फिर वेस्ट मटेरियल को बाहर निकालती है। उसके बाद कहां पाया जाता है ये, ब्लेडर में, urinary bladder. Urinary bladder, urinary bladder क्या करता है, स्मूथ मसल कॉन्ट्रैक्ट होती है और यूरिन को बाहर निकालने में, ऐसे तो पड़ा ही रहेगा, यूरिन को कैसे निकालोगे आप, वो मसल्स होती है जो कॉन्ट्रैक्ट, जैसे यूरिन बना हमारी कैपेसिटी खत्म कि भाई हाँ ब्लड भर गया, सॉरी यूरिन भर गया पूरा ब्लेडर में, उसके बाद अब इसको एक्सक्रेट करना है, बाहर निकालना है, एक्सपेल करना है, तो ये बाहर निकालती। उसके बाद किसमें पाया जाता है, यूट्रस।
यूट्रस में क्यों पाया जाता है भाई? जब डिलीवरी होती है फ्रेंड्स, बच्चा जब लास्ट नाइन मंथ हो जाते हैं प्रेग्नेंट लेडी के, तो बच्चा जब डिलीवर होता है तो उसमें महत्वपूर्ण रोल अदा करती है स्मूथ मसल। इसी स्मूथ मसल्स की वजह से बच्चा बाहर निकलता है, उसके कॉन्ट्रेक्शन और रिलैक्सेशन से। वहां पे कॉन्ट्रेक्शन और रिलैक्सेशन, जो कॉन्ट्रेक्शन आते हैं ना, आप जब गायनिक पढ़ोगे, गायनिक ऑप्स पढ़ोगे तो उसमें पता चलेगा कैसे कॉन्ट्रेक्शन और रिलैक्सेशन आते हैं, तो उसकी वजह से फिर बच्चा बाहर एक्सपेल होता है। तो फ्रेंड्स ये थी हमारी मसल्स tissue. आशा करता हूं कि आपको पसंद आई होगी क्लास। अगर कोई दिक्कत हो तो कमेंट करके जरूर बताओ। अगर आपको कोई चीज समझ में नहीं आई तो कमेंट करना। देखो एक ही चार्ट में आपको पूरी मसल्स tissue समझा दिया। और फ्रेंड्स मैं बार बार कहता हूं कि जहां तक एक हजार सब्सक्राइबर नहीं हो जाएंगे मैं लाइव नहीं आऊंगा। तो फ्रेंड्स कोशिश करो कि एक हजार सब्सक्राइबर जल्दी से करो यार, है ना। तो आज की क्लास ज्यादा लंबी नहीं करेंगे, यही है आज की क्लास मसल tissue. फिर नेक्स्ट क्लास में जो भी हमारा बीएससी का सिलेबस होगा उसके अकॉर्डिंग अपन बात करेंगे। शायद कुछ ग्लैंड्स के बारे में नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे अपन। तो सॉरी अभी तो हाँ नर्वस tissue, नर्वस tissue बचा हुआ है, sorry I am so sorry for this. Muscles tissue के बाद नर्वस tissue बचा हुआ है, देखते हैं उसमें क्या है, कितना आपके सिलेबस में, उसके हिसाब से बात करेंगे। नहीं तो फिर नर्वस सिस्टम पढ़ेंगे तो वहां तो आएगा ही सही, फिर भी थोड़ा सा एक सुपरफिशियली बात की जाएगी उसकी। तो फ्रेंड्स मिलते हैं फिर नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye, love you, take care. चलो।